जी हाँ मित्रों, आज है थर्टी फर्स्ट जनवरी सोमवार और UPSC prelims को अभी चार महीने और पाँच दिन ही बाकी है। Current Affairs और उसमें भी Economy के Current Affairs में सारे आंकड़े काम के नहीं हैं, but some numbers we have to memorise for competitive exam. जैसे कि एक बात होती है वी शेप्ड रिकवरी, वो इसलिए क्योंकि 2019 में अपना जीडीपी ग्रोथ रेट था करीब फोर परसेंट, ट्वेंटी ट्वेंटी में गिर के हो गया माइनस सेवन परसेंट कोरोना के चलते प्रोडक्शन उत्पादन कम हुआ था। फिर 2021 में वैसे Economic Survey को लगता था कि 11 परसेंट जीडीपी ग्रोथ रहेगा, लेकिन एनएसओ के वो हमने रिपोर्ट देखे थे करीब 9 परसेंट के आसपास होगा। सो देयरफॉर फोर माइनस सेवन nine, तो ये हो गया ग्राफ में वी शेप। अब ये हर सोमवार को जेरी जो मेरी Mrunal's Monday current affairs free test series होती है रात को नौ बजे, तो मैंने वही पूछा था क्योंकि ये आंकड़ा ऐसा है कि जो हमको याद रखना है both for prelims, mains and even for interview. Bharat का जीडीपी ग्रोथ 2021 में 8.5 नहीं 9.2 होगा। जीडीपी ग्रोथ रेट 2019 में 5 परसेंट था, नहीं 4 परसेंट था। 2020 में माइनस सिक्स परसेंट था, नहीं माइनस सेवन परसेंट था। यानी कि इसमें से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। और ये वाली टेस्ट में करीब 5000 कैंडिडेट्स ने अपीयर किया था, उसमें से 32 परसेंट ही इसे करेक्ट कर पाए, मतलब 68 परसेंट लोगों के तुक्के गलत हो गए। So this numbers you need to memorise. फिर हमने देखा था एक Current Affairs की वर्ल्ड बैंक कैसे देशों को क्लासीफाई करता है based on per capita income. अगर बारह हज़ार डॉलर से ज़्यादा है तो उसे हम कहते हैं हाई इनकम कंट्री, जैसे अमेरिका। चीन तो वो अपर मिडल इनकम में है और इंडिया वो लोअर मिडल इनकम में है। और ये चर्चा में क्यों आए, क्योंकि इंडिया ने चीन के खिलाफ डब्ल्यूटीओ में कंप्लेन किया कि ये लोग गरीब नहीं है, इनको इंडियन आइडल मत बनाओ, मतलब इनको कहा जाए कि वो अपने टैक्स सब्सिडी जो एक्सपोर्टर्स को दे रहे हैं वो कम करें, अपने लोकल मार्केट में हमारे सामान को भी बेचने के लिए अनुकूल परिस्थिति बनाए वगैरह। तो इसमें से सिंपल क्वेश्चन मैंने पूछा था कि वर्ल्ड बैंक का classification per capita income ten thousand dollar होगा तो हाई इनकम नहीं ट्वेल्व थाउजेंड होना चाहिए। इंडिया अपर मिडल है नहीं लोअर मिडल इनकम है। चाइना हाई इनकम कंट्री है नहीं, हाई इनकम तो ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर मांगता है जैसे America, it is upper middle. तो यानी कि इधर भी none of the above is correct. Thirty nine percent लोग करेक्ट कर पाए, मतलब तुक्के में सिक्सटी वन परसेंट लोगों के जवाब गलत हो गए। फिर श्योरिटी बॉन्ड वो हमने पढ़ा था कि कैसे आईआरडीआई ने कुछ गाइडलाइंस इशू की है कि कॉन्ट्रैक्टर जो हाईवे वगैरह बनाते हैं, सरकार को पहले वो बैंक गारंटी जमा करते थे कि हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ तो पेनल्टी के रूप में ये बैंक गारंटी हम दे रहे हैं। जो बैंक से वो सर्टिफिकेट लाएगा कॉन्ट्रैक्टर और बैंक वाला कॉन्ट्रैक्टर से फीस लेगा। लेकिन कोरोना में बैंकों को पैसों की किल्लत थी तो कहा कि कुछ ये इंश्योरेंस कंपनियों को बोलो, तो आईआरडीएआई ने वो गाइडलाइंस इशू की थी कि कैसे ये जनरल इंश्योरेंस कंपनियां श्योरिटी बॉन्ड इशू करेंगी and then if the project is not completed on time government को वो पे करेंगी और कॉन्ट्रैक्टर ने वो श्योरिटी बॉन्ड की फीस प्रीमियम इंश्योरेंस कंपनी को देनी होगी।
तो सिंपल एक लाइन का सवाल था कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने श्योरिटी बॉन्ड की गाइडलाइन इशू की 2022 में, तो IRDAI insurance regulatory development authority, RBI नहीं, सेबी नहीं, पीएफआरडीए नहीं। तो इसमें भी ओनली 36% लोग करेक्ट, तो मतलब 64% के गलत जवाब हो गए। तो ऐसे कुल मिलाकर 5345 लोगों ने ये एग्ज़ाम दी थी, जिसमें मैंने भी अपीयर किया। अब क्योंकि मैंने पेपर सेट किया तो मैं जवाब टिक नहीं करूँगा, तो ज़ीरो एमसीक्यू मैंने टिक किए, तो भी मेरे 13 परसेंटाइल है। ज़ीरो टिक करने पर 13 परसेंटाइल मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो मुझसे भी ज़्यादा गिरे हुए हैं, जिनके नेगेटिव में स्कोर होंगे, इसलिए उनका टेस्ट में मार्क्स कम है। ये जनवरी वीक फोर ट्वेंटी फोर्थ मंडे को हुई थी और उसके बाद अभी थर्टी फर्स्ट को भी सोमवार है, आज रात, तो आज भी होने वाली है, जिसमें और नए क्वेश्चन होंगे ऐसे Current Affairs. कुछ और देख लेते हैं जहाँ पर लोगों ने गलती की। खुरनाक फोर्ट कहाँ पर है? इंडिया नेपाल बॉर्डर नहीं, म्यांमार बॉर्डर नहीं, चाइना बॉर्डर पर है। और वो कुछ चर्चा था, वो सब वहाँ पर एक ब्रिज बना रहा है चाइना एंड, तो 38% लोग के करेक्ट। मेरा प्रश्न है वो एक था टाइगर जेम्स बॉन्ड डेमोग्राफी किधर है, और उन्होंने ये करेक्ट किया कि नहीं। प्रोजेक्ट हिमांग किसके लिए है? वो लेह लद्दाख में कोई बहुत हाईएस्ट रोड बनाया गया, तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन और उसका हाईवे डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ जुड़ा है, तो ये भी अगेन 50% लोग करेक्ट कर पाए। बाकी सब लोग तुक्के मारने गए होंगे कि हिमांग तो अच्छा माउंटेन का होगा, या सियाचिन में CAPF की ट्रेनिंग होती होगी, या सियाचिन ग्लेशियर में इकोलॉजिकल रिसर्च, भाई नहीं, हाईवे डेवलपमेंट है। फिर ये वाला प्रश्न याद करिए आप, पॉलिटी में चुनाव प्रचार के लिए कैंडिडेट कितना पैसा खर्च कर सके, उस पर इलेक्शन कमीशन ने ये जो पंजाब उत्तर प्रदेश वगैरह चुनाव आ रहे कुछ सुधार किए। तो लोकसभा में मैक्सिमम कितना स्पेंड कर सकते हैं, सेवेंटी लाख नहीं नाइन्टी फाइव लाख किया था। विधानसभा में बड़ी राज्य हो तो फोर्टी लाख और स्मॉल राज्य हो तो ट्वेंटी एट लाख, वो तो करेक्ट। तो only one two and three is correct, first was wrong. तो इसमें भी वही सब लक्ष्मीकांत लेके आप बैठे रहते, तो ये भी तो चीज़ें आपने रटनी है Current Affairs में क्या चल रहा है। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स, जैसे एक वर्ल्ड बैंक है जिसमें बहुत सारे देश सदस्य हैं, ऐसे और भी हैं। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक जिसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में, ब्रिक्स बैंक या न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसका हेडक्वार्टर है शंघाई में, थोड़ा हम नीचे जाए साउथ में फिलीपींस और उसके मनीला में एशियन डेवलपमेंट बैंक। अब ये जो ब्रिक्स बैंक है उसमें सभी मेंबर्स जो हैं Brazil, Russia, India, China, South Africa, उनकी इक्वल शेयर होल्डिंग है, मतलब सौ के डिवाइडेड बाय फाइव करो, हाँ ट्वेंटी परसेंट है। जबकि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक उसमें थोड़ा अलग है कि चाइना की ट्वेंटी सेवन, इंडिया की सेवन परसेंट, बाकी लोगों की उससे कम। So actually India is second largest share holder. और ये सब चर्चा में क्यों था, वो उर्जित पटेल को वाइस प्रेसिडेंट बनाए जो पहले आरबीआई के गवर्नर थे। अब इसमें पूछा full form Asian investment infrastructure bank, वो फुल फॉर्म गलत है, क्यों? Asian infrastructure investment bank headquarter Shanghai में है, नहीं बीजिंग में है, क्योंकि समझिए चीन की कैपिटल बीजिंग और चीन मेजोरिटी शेयर होल्डर, तो वो तो वही बोलेगा मेरे घर पे होना चाहिए। India is third largest voting after China and Japan, नहीं, हमारे पास सेकंड लार्जेस्ट शेयर होल्डिंग है।
और उर्जित पटेल उसके वाइस प्रेसिडेंट में वो correct. So only for four statement is correct. AIIB के बारे में पहले भी UPSC ने प्रीलिम में भी प्रश्न पूछा था, कुछ ऐसा ही मिलता जुलता था, वो भी 25% करेक्ट कर पाए, मतलब 75% के लोग गलत हो गए। खैर ये जो टेस्ट हुई उसमें जिन जिन लोगों ने एटलीस्ट 23 मार्क्स या उससे ज़्यादा हासिल किया आउट ऑफ 40, 20 क्वेश्चन थे, दो दो मार्क, तो 40 मार्क का टोटल पेपर, उसमें से एटलीस्ट 23 या उससे ज़्यादा हुए उन सबको बधाई। असद मलिक रैंक 413, फिर जितेंद्र, अनुकूल, विजय, साक्षी, राधे, अतीश, यूके, कार्तिक, अर्चित, अतीत, स्पर्श, नीरज, अमन, मानसी, चल्ला, श्रवण, मीनाक्षी, गौरव, मनासा, लीना, तरुण, रवि, फिर जिज्ञासा, Saurabh, Prayag, M S square, Mishra, Vishal, Abhijit, Swati, Sambhavi, Prateek, Vaishnav, Rahul, ये अप टू रैंक 380। और फिर टॉप 10 में कौन है, तो कुणाल जिनके 40 मार्क्स मतलब सारे करेक्ट हुए, मोहित, शुभेंदु, मुकेश, प्रशांत, विधान, Mrunal, रत्नकांत, भूषित एंड जगमोहन टॉप 10 में। ये भी और इन बीच में भी जितने लोग हैं उन सबको बधाई। ऐसा ही ये टेस्ट आज रात को भी है, जिसमें और नए Current Affairs के क्वेश्चन जो हम ये आजकल पढ़ रहे हैं Current Affairs में वो सब है। So you are welcome to participate. बाकी रविवार को एक होती है Unacademy Combat, उसमें ये Ipad, Laptop वगैरह डिपेंड करता है कौन से दिन टेस्ट है, यू कैन विन दैट। सोमवार रात को मेरी एक क्विज होती है, हालांकि उसमें कोई इनाम नहीं होते। फिर मंगलवार सुबह ये हिस्ट्री की स्टैटिक क्विज, ऐसी अलग अलग टेस्ट चलती रहती है, सब फ्री में ही है। So this is the link, free unlock code is Mrunal.org। मित्र इसके अलावा अभी क्या होगा, आज थर्टी फर्स्ट जनवरी Economic Survey आएगा और कल Budget आएगा, तो फिर पूरा दिन यूट्यूब पे कैकोफोनी मतलब कर्कश स्वर में काउं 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 चलते रहता है। 500 पेज का Economic Survey है तो क्या 500 पेज पढ़ने हैं भाई, उसका जो काम की चीज़ निकालो, हार्डली 20-30 पेजेस का माल होता है उसमें, जो prelims और mains में चलेगा, बाकी सब तो ग्राफ बनाकर वो सब इधर उधर की चर्चा ही होती। So need not worry at all. ये Budget, Economic Survey और बाकी Economy के अपडेट्स लास्ट प्रीलिम से लेके अब तक जो अगली prelims तक होगा वो मैंने पहले भी ऐसा किया है, विन 20 सीरीज, फिर विन 21 सीरीज, फिर विन 22 सीरीज, ये सब फ्री में ही चलता है। तो मैं पहले भी कर चुका हूँ और अभी ये लेटेस्ट चलेगा, latest budget, latest economic survey and economy के Current Affairs. पिछले साल अक्टूबर, क्योंकि उससे पहले का तो मैंने कवर कर दिया विन 21 में, तो पिछले साल अक्टूबर से लेके 2022 की prelims के एक महीने पहले तक, मतलब जून में 5 जून को प्रीलिम है तो मई 2022 तक के Current Affairs की ये सीरीज चलेगी। इसको मैं शुरू करूंगा 8 तारीख को।
एट फेब्रुआरी रात नौ बजे से। लिंक वगैरह मैं शेयर करूँगा, हैंड आउट वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। सो वेलकम टू पार्टिसिपेट। और कल मंगलवार को मुझे ये एक लोकल टीवी चैनल में बुलाया, तो मैं ये Current Affairs वाला वीडियो नहीं बना पाऊँ क्योंकि मुझे भी खुद से कुछ पढ़ के जाना होगा, Budget में क्या हुआ, Economic Survey में क्या हुआ। So then I will probably make a video on Wednesday जिसमें Budget Economic Survey की छोटी सी जिस समरी मैं बनाऊंगा यूट्यूब पेज व्यूज़ हासिल करने के लिए। बाकी जो असल में कायदे से जो प्रीलिम और mains के लिए लंबी चौड़ी चीज़ हमको पढ़नी पड़े, that I will start from eight February. हाँ, तो ये एक बात हुई। अब मेन चीज़ पे आते हैं कि आज Current Affairs में जाने लायक क्या था, कुछ खास नहीं था, इसलिए ये सब टाइम पास चल चल रही है। Economy, तो मामला ये है कि पिछले दो दिन रविवार को क्या Current Affairs में जाने लायक और सोमवार को क्या Current Affairs में जाने लायक, one by one we will see this. सबसे पहले Economy, तो इंश्योरेंस एलआईसी उसके चेयरपर्सन का एम आर कुमार का कार्यकाल एक साल के लिए और बढ़ाया गया, क्योंकि अभी उसका आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफर आने वाला है, तो वो सब तामझाम वो देखने के लिए ज़रूरत होगी। फिर कुछ कॉलम्स थे, अब उसमें बात ऐसी है कि एग्रीकल्चर में Indian Council of Agriculture Research, उसका काम है ये सब एग्रीकल्चर की रिसर्च करना, उसको हर साल Budget में करीब एट थाउजेंड करोड़ ही मिलते हैं, जबकि बाकी सब जो योजना होती है food fertiliser subsidy, PM Kisan जिसमें छः हज़ार रुपये किसान के बैंक खाते में जमा किए जाते हैं, हर साल इसी में चार पाँच लाख करोड़ तो इन सब में चला जाता है, जो कि टैक्स में जितनी यूनियन को आमदनी हुई उसका थर्टी परसेंट है, जबकि रिसर्च के लिए बहुत कम पैसा जा रहा है। तो कुल मिला के वो प्रोफेसर अशोक गुलाटी जो एग्रीकल्चर की कॉलम लिखते रहते हैं, उनका ये सजेशन है कि हमने एग्रीकल्चर रिसर्च पर तीन गुना ज़्यादा पैसा खर्च करना चाहिए, तभी किसानों की इनकम डबल हो सकती है। So that is one thing. फिर एक और आज चर्चा में चीज़ Social Commerce. ई कॉमर्स तो आप समझते हैं कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होता है और उधर बाइंग सेलिंग होती है, जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट। तो ये Social Commerce क्या है? For example observe this, Meesho kurti haul one seventy six rupees में ये ड्रेस। अब ये जो महिला होगी ये यूट्यूब पे ऐसा वीडियो बनाया है, तो वो मॉडल क्या होगा, ये मीशो वगैरह को कहा जाता है Social Commerce. वो ऐसा कि उन्होंने फिर अपना एक स्टोर बनाया होगा ये मीशो नाम की मोबाइल ऐप में, और ये समझिए कुर्ती वन सेवेंटी सिक्स रुपये, मतलब उसने क्या किया होगा, कहीं और से ये और सस्ते में अनब्रांडेड प्रोडक्ट खरीदा हो और फिर इधर बेचा जाए, और उसमें उनकी कमाई और उनके जो friends, relatives, YouTube followers, WhatsApp वगैरह से वो उसे प्रमोट करें। तो ये जो चीज़ है उसे कहा जाता है Social Commerce, कि जहाँ पर रीसेलर, मतलब जिसने खुद नहीं बनाया वो कहीं और से सस्ते में खरीद लाया और आपको बेच रहा है, वो ऐसे अनब्रांडेड या लेस फेमस प्रोडक्ट्स को खरीदता है और फिर अपने सोशल मीडिया, व्हाट्सएप वगैरह से फ्रेंड्स, नेबर्स, फॉलोअर्स को बेचता है। तो ये वाली चीज़, अब इसमें क्या अच्छा बुरा है, तो एक तो कि सस्ते में माल मिल जाए ग्राहकों को, लेकिन सामने चैलेंजेस क्या होती है, नकली, पायरेटेड, काउंटरफीट प्रोडक्ट्स की चिंता रहे, ऐसी ये सब बात।
So this is one thing. फिर इंफ्रास्ट्रक्चर और कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ बात चली, इंडिया एंटरप्राइज आर्किटेक्चर, अब ये क्या चीज़ है? हाँ तो मित्रों एक चीज़ होती है enterprise resource management, E R M, वो ऐसा कि आपका बिजनेस है और नीचे आपके पास ढेर सारा डेटा है अलग अलग कस्टमर का, अलग अलग Google search history, advertisement preference वगैरह। फिर आपने कुछ अपने मोबाइल एप्लीकेशन बनाए और वो एप्लीकेशन बनाने के लिए जो भी Java, C plus plus, G P S वगैरह टेक्नोलॉजी आप यूज़ करें, तो इन सबको इंटीग्रेट करके जो पूरा काम हो उसे हम कहते हैं एंटरप्राइज रिसोर्स मैनेजमेंट। तो इसका क्या उपयोग है? फॉर एग्जाम्पल सपोज हम एग्रीकल्चर और इरिगेशन की कोई स्कीम शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक तो जीपीएस डेटा चाहिए कि कौन-कौन से कैनाल डैम्स हैं, वो कहाँ-कहाँ तक पानी पहुँचाते हैं। फिर यूज़र्स मतलब किसान कितने हैं, तो हमने आगे भी देखा था पीएम किसान स्कीम है जहाँ सिक्स थाउजेंड रुपीज़ उनको दिए जाते हैं, और वो सब में उनके आधार कार्ड, उनका कौन सा एग्रीकल्चर प्लॉट नंबर है, वो सब डेटा इंटीग्रेट किया जाए। फिर इरिगेशन की ज़्यादा मांग कब होगी, कब कब होगी, तो आईएमडी इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट का वो सब वेदर फोरकास्ट, हवामान की आगाही क्या है वो जानना होगा, मानसून कब आएगा, अच्छा आएगा बुरा आएगा, और ये सब प्रोग्रेस होगा तो साथ ही साथ नीति आयोग के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वगैरह में किधर क्या मदद हो रही है, कहाँ क्या शॉर्टेजेस चल रही है, we have to integrate all that. अब इसके लिए सोचिए हर एक मिनिस्ट्री एंड डिपार्टमेंट अपना अलग से एंटरप्राइज आर्किटेक्चर बनाना शुरू करे तो बहुत महंगा होगा। हर बार माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक वगैरह से हम ये टेक्नोलॉजी खरीदने बैठे, आईबीएम वगैरह से, इट विल बी एक्सपेंसिव। तो ministry of electronics and information technology, IT, MeitY, उसने को ओपन सोर्स ऐसी पूरी सिस्टम बनाई जिसको कहते हैं IndEA, that is India enterprise architecture, और उसकी मदद से ये सब किया जाए। अब चर्चा में क्यों आया, क्योंकि ये ministry of information electronics and information technology वो ये सोच रही कि एक डिजिटल आईडी बना देते हैं। वो ऐसा कि आपका Aadhaar card, driving licence, voter ID, PM Kisan ID, micro small medium enterprise को उद्यमी आधार नंबर दिया जाता है, ऐसे अलग-अलग बहुत सारे नंबर्स दिए जाते हैं, स्टूडेंट्स का कॉलेज रजिस्ट्रेशन नंबर, उन सबको एकीकृत किया जाए और कोई बहुत जोरदार तरीके से सब ई गवर्नेंस के मॉडल एप्लीकेशन हो सके। तो ये सब प्रीलिम के लिए काम करनी, ये सोचना हमको है मेंस पेपर टू और वहाँ पर ई गवर्नेंस मॉडल एप्लीकेशंस। इसके अलावा Economy में जो समाचार थे कुछ खास काम के नहीं थे। भारत का फॉरेक्स रिजर्व क्या कम ज़्यादा हुआ, भाई आज आएगा Economic Survey, उसके बाद देखते हैं उसको। बैड बैंक वो तो दो दिन से ये रो रहे हैं भाई, वो तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, वो देख लो दो तीन दिन पहले का वीडियो। ऑस्ट्रेल फिर एक मामला चल रहा है कि चाइना और लिथुआनिया की कुछ लड़ाई चली इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, और वो डब्ल्यूटीओ में गए, तो ऑस्ट्रेलिया भी डब्ल्यूटीओ में गया है। अब ये पूरा हम नहीं पढ़ने बैठेंगे क्योंकि उससे भारत के हितों को क्या असर होता है, वो बीरबल की खिचड़ी पकाने बैठो कि अच्छा चीन की उधर लड़ाई और यूरोपियन यूनियन ये करेगा तो ऑस्ट्रेलिया ये करेगा तो इंडिया इधर करेगा। Already we have sufficient points for writing international trade related things, तो काम का नहीं।
फिर अमेरिका में शेयर मार्केट में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की मदद से सब स्टॉक एक्सचेंज का काम हो। हमने ऑलरेडी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बेनिफिट एप्लीकेशन देख ली है, तो ये कोई बहुत अलग से यूनिक पढ़ना नहीं है। पॉलिटी के समाचार भी ऐसे ही सब थे। वो पेगासिस नाम का स्पाईवेयर जिसकी मदद से आरोप लगता है कि ऑपोजिशन लीडर्स के फ़ोन का हैकिंग हुआ, उस पर सरकार ने निगरानी की। अब उसकी रोज़ कमेंट ही चल रही है कि वो कोई न्यूयॉर्क टाइम्स रिपोर्ट कहता है कि ये तो भारत सरकार ने खरीदा था, मतलब उसने राहुल गांधी पे यूज़ किया होगा सुप्रीम कोर्ट का ये वो। मित्रों, सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई है, उसको रिपोर्ट आने दो, फिर जजमेंट आने दो। अपनी एग्ज़ाम कल सुबह नहीं है, अपनी एग्ज़ाम चार महीने पाँच दिन बाद है prelims, और mains तो उसके भी बाद है। अगर आपका इंटरव्यू कल सुबह हो then you have to apply brain in this, क्योंकि वो इंटरव्यू पैनलिस्ट पढ़ के आए हो तो हमको दिमाग लगाना है, अभी नहीं लगाना है। फिर चलते हैं Ethics for mains paper four, उसमें मुद्दा है एटीट्यूड टूवर्ड्स वीमेन। अब उसमें बात क्या ही नहीं। एसबीआई में रिक्रूटमेंट होती है सब ऑफिसर स्टाफ वगैरह की। अब ऐसी रिक्रूटमेंट में एक नया नियम एसबीआई ने बताया कि जिसका नौकरी में सिलेक्शन हुआ वो महिला तीन महीने से ज़्यादा प्रेग्नेंट है तो उसको टेम्पररी अनफिट माना जाएगा, अस्थायी रूप से नौकरी के लिए अयोग्य माना जाएगा, और उसका बच्चा पैदा हो उसके चार महीने बाद वो नौकरी शुरू करने के लिए उसको हम परमिट करेंगे। <clears throat> तो सोचिए जो प्रेग्नेंट है तीन महीने से ज़्यादा, तो अब टोटल if you assume कि नाइन मंथ्स के बाद डिलीवरी होगी तो छः महीने की वो उसकी नौकरी अभी वो नहीं कर पाएगी, और बच्चा होने के बाद भी चार महीने तक वो नौकरी नहीं कर पाए, ऐसा उसने नियम बनाया एसबीआई ने, यानी दस महीने तक वो महिला नौकरी नहीं कर पाए। अब उससे क्या नुकसान होगा? वो नुकसान ये होता है कि आपको अपॉइंटमेंट लेटर नहीं मिले, you are temporary unfit, तो उस हिसाब से जो मैटरनिटी बेनिफिट मिलते हैं, मैटरनिटी बेनिफिट मतलब प्रसूति लाभ, जो आपको नौकरी मिली है एंड then जो प्रेग्नेंट वीमेन है जो जितने दिन ऑफिस नहीं आ पाए तो उसको कुछ महीनों के लिए सैलरी मिलेगी even though she is not going to office, तो वो सब लाभ नहीं मिले। इससे खासकर प्रॉब्लम किसको होगा? जो गरीब है, फिर जो डाइवर्स एंड सिंगल मदर्स है, दस महीने तक उनको इवन आफ्टर सिलेक्शन कुछ सैलरी और कुछ लाभ नहीं मिले। तो इस पर सोशल मीडिया में हंगामा हुआ और फिर एसबीआई ने सर्कुलर वापस लिया। So that was the matter. हाँ, तो इसमें सब सोचना क्या है, ये सब मतलब रिग्रेसिव एंड ओल्ड प्रैक्टिसेस उसको मॉडर्नाइज करने की ज़रूरत है। जो भी वीकर सेक्शन उनके तरफ एम्पथी सहानुभूति होना ज़रूरी है। फिर public organisation dilemmas for ethics, अब उसमें मामला क्या है देखते हैं। स्कूल परिसर में मिली शराब की बोतलें, बिहार में आप जानते हैं शराबबंदी है। अब कुछ ऐसे रिपोर्ट आ रहे हैं कि रात को वहाँ शराबी लोग स्कूल में जाके उसके बिल्डिंग में छिप छिप कर शराब पीते हैं, बेचते हैं, या दिन में भी ऐसे स्कूल जहाँ पर सब कोरोना के चलते लॉकडाउन में बंद है, तो ये दो नंबर के काम हो रहे हैं। तो इसमें बिहार स्टेट गवर्नमेंट ने सर्कुलर जारी किया, आदेश दिया सब शिक्षकों की कि तुम्हारी स्कूल में अगर शराब की ये सब काम हो रही है तो तुमने जानकारी देनी होगी। फिर इसका भारी विरोध हुआ तो सरकार ने खुलासा दिया कि नहीं, वो कंपलसरी नहीं, वो मैंडेटरी नहीं, वो तो ऑप्शनल है, आपको कुछ दिख जाए और आप बताना चाहे तो बताना। तो इसमें मतलब क्या गौर करने का मुद्दा क्या है। इससे पहले भी स्वच्छ भारत मिशन के नाम पे बिहार में शिक्षकों पर स्टेट गवर्नमेंट ने ऐसा ऑर्डर दिया था कि आप सुबह उठो, टॉर्च और विसल लेके जाओ और जो भी खुले में शौच कर रहा है उस पर टॉर्च लाइट लगाओ और विसल बजाओ और उसको भगाओ। तो उस वक्त भी ऐसा सब विरोध हुआ था। अब सोचना हमें यह है कि टीचर को टीचिंग का काम करने दो, पढ़ाई का वो काम करे, ये इधर उधर के सारे कामों में उसको लगाया जाए तो उसकी माइंड और फिजिकल एनर्जी होनी चाहिए जो वो एजुकेशन की तरफ रहेगी नहीं। और दूसरा कि अगर स्कूल के खाली बिल्डिंग में शराब की बिक्री हो रही है तो पक्का पुलिस को पता होगा ही, उसके सब इन्फॉर्मेंट का नेटवर्क हो, सीसीटीवी, ड्रोन, सर्वेलेंस सब आज तो कर सकते हैं। और अगर उसमें टीचर भी इन्वॉल्व हो कि वो खुद वहाँ पर शराब पी रहा हो तो उसको भी पकड़ा जाए। लेकिन पहले से उनको कहना ये you are responsible for this, तो मित्रों हर एक आदमी जो सरकारी नौकरी में जाता है तो उस पर that is part of his service conduct rule कि उसकी ऑफिस में कोई भी दो नंबर के काम नहीं होने चाहिए। अब आप अलग से लिख के बोलेंगे कि if you have to this liquor thing is happening we will take action against you and you must inform us, तो वो एक तरह से ऐसा याद करवाना वो ऐसी चीज़ है। Suppose you are a father और आप अपने बच्चों को डेली डांटते रहे, तुम पढ़ो पढ़ो, तुम क्यों नहीं पढ़ रहे, तुम ये क्यों नहीं कर रहे, तो वो बच्चा असल में फिर आपकी बात मानेगा नहीं, वो बदतमीज हो जाएगा। तो उसी तरह ये जो टॉप डाउन अप्रोच, हमेशा सब याद करवाना और डांटते रहना और ये समझना कि वो सब नालायक ही हैं और काम चोरी ही करेंगी, then it will decrease the morale of the staff. शिक्षकों का नैतिक मनोबल खत्म करता है ऐसी सब रवैया जो राज्य के सचिवालय से ऐसी सब सर्कुलर आते हैं। तो these are all dilemmas in public organisation and how to build motivation, morale, ऐसा भी Ethics में कुछ टॉपिक है तो सोचने के मुद्दे। कॉलम्स में कुछ खास मज़ा नहीं था। कोरोना अब काबू में है, स्कूल को वापस खोला जाए वरना सबकी पढ़ाई बर्बाद हो रही है। फिर दूसरा कि फाइनेंस मिनिस्टर ने टैक्स में कटौती नहीं करनी चाहिए क्योंकि सरकार के पास वैसे भी फिजल डेफिसिट ज़्यादा है। ये सब अब Budget आने तो देखते हैं। बीजेपी को इम्फाल में ही चुनाव जीतेगा कि नहीं, नॉट इंपॉर्टेंट. एक्सप्लेन सीरीज में भी कुछ मज़ा नहीं था। वो यूक्रेन पर रशिया हमला करना चाहता है, हमने दो तीन दिन पहले देख लिया था। अब आज जो पूरी एक्सप्लेन सीरीज आई है उसमें घूम फिर के एक नया मुद्दा हमको मिलता है। <clears throat> वो ऐसा कि भारत के करीब बारह हज़ार मेडिकल स्टूडेंट यूक्रेन में पढ़ाई करने गए थे, तो अगर युद्ध हो जाएगा तो वो सब परेशान होंगे। हालांकि उसमें यह भी हो सकता है कोरोना लॉकडाउन में वो सब वापस ही आ गए हों, तो असल में उसको कुछ रेस्क्यू करके लाना है।
ऐसा सीन शायद कम ही हो। लेकिन आप सोचिए ऑलरेडी हमारे पास लिखने को और भी मुद्दे हैं कि वो सब इंडिया रशिया डिफेंस पार्टनर है, साथ ही साथ इंडिया को यूरोपियन यूनियन के साथ दोस्ती करनी है बायलेटरल ट्रेड के लिए, अमेरिका के साथ अच्छे रिश्ते करने, so it is putting India in a difficult position वगैरह। अब रोज़ रोज़ उसमें सब देखने सोचने बैठे, अभी ये तो कल सुबह अपनी परीक्षा नहीं है और इसको थोड़ा और होने दो, फिर हम देखते हैं आगे। फिर एक है ओमान के कुछ डिफेंस सेक्रेटरी भारत में आ रहे हैं, तो ओमान और उसमें कौन कौन से जाने लायक जगह, मस्कत, और दूसरा एक पोर्ट एरिया है दुकम। ये जो दुकम पोर्ट है वहाँ भारत ने कुछ एग्रीमेंट साइन किया है कि हमारी नेवी भी वहाँ पर अपने जहाज़ पार्क कर सकती है, डीजल भरवा सकती है। ओमान के साथ हमारी आर्मी नेवी एयरफोर्स सब रेगुलर मिलिट्री एक्सरसाइज युद्धाभ्यास करते हैं, और यहाँ पर सब अदानी भी पोर्ट डेवलपमेंट में देख रहा है, so it is helping India, ऐसी सब बातें हैं, तो वो हमने जान लिया। International Relation में बाकी सब कुछ खास काम का दिखा नहीं। अफगानिस्तान के तालिबान ने कहा पाकिस्तान के एनएसए को कि हम इधर आपके दुश्मनों को पनाह नहीं देके। फिर पाकिस्तान को चीन तीन बिलियन डॉलर का लोन देने वाला है। ये सब इसलिए पढ़ने नहीं बैठेंगे क्योंकि ये पाकिस्तान तालिबान के mains Answer Writing के लिए अपने पास काफ़ी माल पहले ही जमा हो गया है कि पाकिस्तान तालिबान और वो दिल्ली डिक्लेरेशन में एनएसए ने क्या बोला था वगैरह वगैरह। अभी प्रीलिम एग्जाम अपनी करीब आ रही है, चार महीने पाँच दिन, तो बहुत ज़्यादा दमखम अभी ये सब ऐसे mains ओरिएंटेड टॉपिक्स और कॉलम्स में लगाने का मुझे लाभ कम दिखता है। कंबोडिया किधर है? ये Bangladesh, Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam और ये कंबोडिया, ये जो क्रीम पिंक कलर जैसा है, तो इसमें आसियान फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग होगी। वो मुझे कम काम का लगता है, वो इसलिए कि आसियान की जो मेन समिट हो जिसमें उसके प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट आने, तो वो जाना है वो वेन्यू कौन सा है। ये तो फॉरेन मिनिस्टर की समिट, फिर ऐसा फाइनेंस मिनिस्टर की होगी, फिर कल्चर मिनिस्टर की होगी, तो कितना पढ़ोगे। स्पोर्ट्स में जाने लायक क्या, ऑस्ट्रेलियन ओपन, तो राफेल नादाल ने दानियल मेडवेदेव को हरा के twenty first time grand slam जीता। डेथ में कुछ लोग थे लेकिन वो इतने फेमस नहीं कि वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम से सीन बने। So it is sad that demise is sad but less important for exam point of view. तो ये था आज का न्यूज़पेपर। कल मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा, सीधा हम मिलते हैं बुधवार को। और इसके अलावा आज रात ये क्विज है, you are welcome to participate for the current affairs. See you accordingly next time.